प्यारे व्यूअर्स, आप सबका स्वागत है झलक लाइफस्टाइल ज्योतिष चैनल पर। अभी जो मैंने पिछले कुछ वीडियोस में डाला था 7th house के बारे में, तो आगे आने वाले समय में दोस्तों मैं 7th house को ही decode करने वाली हूँ और सब राशियों के लिए अलग-अलग और अलग-अलग स्थिति में। तो हम हर प्लेनेट की स्थिति को जानेंगे 7th house में अगर है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि फोर्थ टू फोर्थ है। फोर्थ जो है वो सुख का भाव है, संपत्ति, बिजनेस, आपकी वाहन, इस प्रकार की धन संपदा का जो है फोर्थ कारक है। और 7th house जो है वो फोर्थ से फोर्थ है। तो इसलिए 7th house जो हमारे जीवन की संपूर्णता के लिए, सभी प्रकार की खुशियों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों ये हम धीरे-धीरे कोट करने, decode करने वाले हैं और साथ-साथ में कुछ एक वीडियो में मैंने बताया था कि 2000 सूत्र हैं कि किसी भी प्रश्न का जो है जवाब दिया जाए। तो इसमें बहुत सारे जो हैं ट्रेडिशनल हैं और बहुत सारे फिर हमारे आगे ज्योतिष astrology के आधार पर रहेंगे। तो दोस्तों मैं यहाँ पे आठ दस आठ दस करके कोशिश करके मैं हर एक को बताने की कोशिश करूंगी। तो आइए हम बात करते हैं कि जैसे क्वेश्चन अगर किसी ने पूछा तो ट्रेडिशनल वे में क्वेश्चन का कैसे जवाब दिया जाता था विदाउट सीइंग द horoscope. अब अगर horoscope नहीं है, पत्री नहीं है, तो क्या जवाब नहीं मिलेगा प्रश्न का? किसी ने अपने बच्चे की शादी के लिए पूछा या किसी के घर में कोई बीमार है उसके लिए पूछा, तो कैसे जानेंगे उसको? तो देखिए, आ, सबसे पहले जो रहे चेहरे और नैन नक्श की बनावट को देख करके भी उसकी पॉजिटिविटी, उनके प्रश्न की पॉजिटिविटी नेगेटिविटी का जो जवाब है, या संभव होगा कार्य या नहीं होगा, या जहां पे रिश्ता करना है वहां करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, वे पूछने वाले प्रश्नकर्ता के चेहरे की और नैन नक्श की बनावट को देख करके जवाब दिया जाता था। दूसरा है चेहरे और माथे पर स्थित जो लाइंस होती हैं, लाइंस को देख करके भी जवाब दिया जाता था। बालों का रंग, टेक्सचर, उसके आधार पर भी वह जवाब दिया जाता था। जो इंसान प्रश्न पूछने आया है उसकी आने की आहट और चाल के हिसाब से कौन सा कदम आगे रखा, उसके हिसाब से भी उसका जवाब, प्रश्न का जवाब दिया जाता था। गर्दन की बनावट और स्वर विज्ञान के आधार पर भी जवाब दिया जाता था। व्यक्ति की हाथों की बनावट को देख करके भी जवाब दिया जाता था। हाथों की लाइनें, जैसे कि आप सभी जानते हैं पामिस्ट्री, जो कि एक वेल नोन हमारी ट्रेडिशनल विधा है, तो पामिस्ट्री लाइंस को देख करके भी उसका जवाब दिया जाता था। और शारीरिक बनावट, ओवरऑल जो प्रश्न करता है उसकी शारीरिक बनावट को देख करके भी प्रश्न का जवाब दिया जाता था। और फिर प्रश्न कुंडली, उस समय की जो प्रश्न कुंडली है, तिथि है, प्रहर है, घड़ी है, पल है, उसके हिसाब से भी उसका जवाब दिया जाता था।
इसी में दोस्तों एक और भी है स्थान कुंडली, उस समय के हिसाब से उस स्थान की कि कौन सी ऋतु है, कौन सा प्रहर है, कौन सा जो वहां पर उस समय का जो अक्षांश है वह कैसा है, उसको देख करके भी जवाब दिया जाता था। तो इस प्रकार से दोस्तों मैंने 10 इसमें पॉइंट कवर करे। अब हम आइए बात करते हैं 7th house की। जब 7th house में सूर्य अगर किसी का है तो हम एक एक प्लेनेट को लेंगे। अब जैसे आपकी अगर मेष राशि है, आपका चंद्रमा एक नंबर की राशि में है, तो आपकी मेष राशि हो गई। तो मेष राशि के हिसाब से अगर 7th house में चंद्रमा है, सूर्य है, तो वह क्या हुआ, वो 7 नंबर में हुआ। सूर्य 7th में जो है वह नीच के माने जाते हैं। हालांकि वह केंद्र का स्थान है, 7th house जो है वह केंद्र का स्थान है, लेकिन 7 नंबर अगर वहां पर है राशि का तो वह नीच का चंद्र सूर्य माना जाता है। दोस्तों अब ये जो नीचता है सूर्य की, वह इंसान की गृहस्थी पर कैसे भारी पड़ेगी या कैसे शुभ या अशुभ प्रभाव देगी। देखिए पुरुष और स्त्री दोनों में ही जो प्लेनेट हैं उनकी नीचता का या उनकी कमजोरी का या उनके डेबिलिटेट होने का, उनके वीक होने का जो इफेक्ट होता है वह अलग-अलग होता है। जैसे अगर कोई महिला है तो उनकी मेष राशि है, aries है, aries में चंद्रमा है उनका, और जो 7 नंबर है, 7 नंबर में उनका सूर्य है। तो दोस्तों एक तो ये हुआ कि सूर्य और चंद्रमा दोनों जो हैं एक से 180 डिग्री पर हो गए, तो क्या हुआ कि उनका पूर्णिमा का या पूर्णिमा के आसपास का बिल्कुल उनका जन्म है। चंद्रमा 1 नंबर में है, सूर्य जो है 7 नंबर जो कि नीच राशि उनकी सूर्य की हो जाती है। तो ऐसी महिला दोस्तों कैसी होंगी? दोस्तों देखिए ये किसी को आहत करने के लिए नहीं, आपको सिर्फ अगर किसी का है सौभाग्यवश तो आप उसे सौभाग्य बनाएं, दुर्भाग्य ना बनाएं। ये एक गाइडलाइंस है, ये एक अंडरस्टैंड करने की बात है। और यह इस तरह की अगर पोजीशन हो तो यह इंसान को बहुत ज्यादा जिद्दी बना देती हैं, डोमिनेटिंग बना देती हैं, और वो थोड़ी सस्पिशियस भी होती हैं, शक्की मिजाज की भी होती हैं। वो अपने जैसे पति पर बात बात में जो है सस्पिशन करना, क्योंकि सूर्य वहां पे नीच है, तो सूर्य को लेते हुए जो भी है कैरेक्टरिस्टिक्स जो है वो उनमें नीचता की आ जाएंगी, वो कमजोरी उनकी बन जाएगी। तो उनको करना यह है कि उनको उसका, उसको कमजोर नहीं होने देना है, उसको नीचता का अपनी मैरिड लाइफ पर उसका दुष्प्रभाव नहीं पड़ने देना। और ऐसी स्थिति में दोस्तों अगर डी नाइन में भी सूर्य की स्थिति अच्छी नहीं है या डी सेवन में, और स्पेशली बृहस्पति, बृहस्पति और बुध की भी पोजीशन अच्छी नहीं है, तो उस केस में पक्का ही है कि डाइवोर्स होगा। अगर जुपिटर और बुध की स्थिति अच्छी है, शुक्र की स्थिति अच्छी है, तो ऐसी स्थिति में डाइवोर्स होने से बचाव होगा, अन्यथा जब ऐसी स्थिति होगी तो वहां पे डाइवोर्स होगा। अब दोस्तों बात रही कि ऐसे में ही अगर पुरुष की कुंडली है तो कैसा होगा, तो ऑफ कोर्स वो डोमिनेटेड होंगे, उनका डोमिनेटिंग नेचर होगा, लेकिन अर्थ से, अर्थ से वह संपन्न व्यक्ति होंगे। तो इसलिए दोस्तों जो महिला है उनको समझना क्या होगा, अगर उनकी पोजीशन मेष राशि में है और चंद्रमा जो है मेष राशि का है और सप्तम में सातवीं राशि में उनका सूर्य है, तो उनको करना क्या होगा, उनको सूर्य के मंत्रों का जप करना होगा। उनको सस्पिशन जो है, शक जो है, अपना शक मिजाजी नहीं होना होगा। सूर्य के उनको दान करने होंगे, तो उनको यह समझना होगा। अब दोस्तों बात आई कि अगर हस्बैंड जो हैं ऐसे हैं, वो गुस्सैल हैं और डोमिनेटिंग हैं, तो ऐसे में महिला को कैसे जो है उनके साथ में अपनी मैरिड लाइफ को बचाने के लिए अपनी सद्बुद्धि से, अपनी शांति से, अपनी वाणी से, सुंदर वाणी से अपने पारिवारिक जीवन को चलाना होगा, सामने वाले को समझते हुए। तो यह एक मूल डिफरेंस है। अब दूसरी बात आ गई दोस्तों कि अगर दो नंबर की आपकी राशि है और उसमें चंद्रमा है और तो आपके जो सूर्य हो गए वो कहाँ हो गए, वो वृश्चिक राशि के हो गए। तो दोस्तों जो महिला की अगर पत्री है, यहाँ पे भी वही प्रिंसिपल लागू होगा। अगर किसी महिला की पत्री में ऐसा है तो क्या होगा कि ऐसी महिला थोड़ी क्रुकेड होंगी, छल बल चलाने वाली होंगी, बहुत ज्यादा डोमिनेटिंग होंगी। स्कॉर्पियो में सूर्य दोस्तों बहुत ज्यादा डोमिनेंस और बहुत ज्यादा क्रुकेड माइंड, चालाकी, चतुरता, इस तरह से जो है सबल होता है इंसान। तो वहां पे पति को क्या करना होगा कि उनको पत्नी की इस तरह की हरकतों को कंट्रोल करना होगा, उनको ओवर पावर करना होगा, अन्यथा डाइवोर्स होगा ही होगा। अब बस दोस्तों यहां पर भी वही प्रिंसिपल लागू होगा कि गुरु, शुक्र और बुध की क्या पोजीशन है। अगर गुरु, शुक्र, बुध भी कमजोर होंगे तो दोस्तों बहुत ही दयनीय स्थिति होगी, बहुत ही झगड़ालू किस्म की, क्वेरलसम जिसे हम कहें, जो महिला है वो बहुत दबंग, बहुत ही क्वेरलसम होगी। और जो पुरुष होंगे वह भी डोमिनेटिंग होंगे, झगड़ालू होंगे, एग्रेसिव होंगे। तो इस प्रकार से अगर दोनों ही दोस्तों ऐसे मिल गए तब तो आप समझ ही सकते हैं कि छत्तीस का आंकड़ा होगा। तो इस प्रकार से वीडियो दोस्तों मैं यहीं पे ये वीडियो समाप्त करती हूँ। हम धीरे-धीरे 7th house पर ही अलग-अलग हम एट्रीब्यूट्स को लेते आएंगे, स्टडी करेंगे, देखेंगे, ताकि आप इस चीज को अच्छे से समझ पाएं और आप अपनी पत्रियों में भी इसको देखते चले जाएंगे। और इसमें दोस्तों सबसे अच्छा उपाय यही होता है कि सूर्य मंत्रों का जप करा जाए अपने सुखी पारिवारिक जीवन के लिए। और दोस्तों जो मैंने बताया आपको कि एक नंबर में अगर किसी का चंद्रमा है और सात नंबर में तुला राशि में अगर सूर्य है और वहां पर दोस्तों न्यूमरोलॉजी में भी अगर पांच नंबर या आठ नंबर मूलांक बनता है तब तो डेफिनेटली है दोस्तों हंड्रेड परसेंट है कि वह महिला अपनी ही बेवकूफियों से, अपनी ही गलतियों से, अपने ही सस्पिशन एग्रेशन की वजह से अपना एक बहुत अच्छा लाइफ पार्टनर जो है वो डाइवोर्स कर लेंगी और फिर बाद में पछताएंगी। इस प्रकार से दोस्तों ये वीडियो यहीं समाप्त करती हूँ। Thank you, thank you very much for watching the video.